तो हेलो एंड welcome again दोस्तों।
hello and welcome.
लियो का मास्टर मूव क्या चल रहा है भाई साहब?
लियो का मास्टर मूव क्या चल रहा है हिंदी में अभी को मिल रही है।
देखो हिंदी में अभी बहुत कम ग्रोथ देखने को मिल रही है। हाँ, तमिल तेलुगु वहाँ से फाड़ के रख रहा है।
हाँ, तमिल
तमिल से बहुत ही अच्छी बुकिंग देखने को मिल रही है, ओवरसीज से बहुत अच्छी बुकिंग देखने को मिल रही है, मतलब ज़बरदस्त कलेक्शन आ रहा है, ह्यूज ग्रोथ हो रही है, करोड़ों में ग्रोथ हो रही है और ज़बरदस्त ग्रोथ हो रही है।
तमिल से बहुत ही अच्छी देखने को मिल रही है, ओवरसीज से बहुत अच्छी देखने को मिल रही है, कलेक्शन आ रहा है, ह्यूज ग्रोथ हो रही है और ज़बरदस्त लेकिन हिंदी से बहुत
लेकिन हिंदी से बहुत मामला पीछे है। देखो नेशनल चेन्स में तो होनी नहीं है, उसका सिंगल स्क्रीन में भी ठीक है, नंबर मिल रहे हैं, अच्छे खासे नंबर मिल रहे हैं, बट उतना दमदार फाड़ू कलेक्शन नहीं देखने को मिल रहा है हिंदी लैंग्वेज से।
में तो होनी नहीं है, सिंगल नंबर मिल रहे हैं, नंबर मिल रहे हैं, इतना दमदार
तो इसके लिए मास्टर मूव क्या रखा है कि एवरेज टिकट प्राइस एक सौ साठ रुपये के आसपास कर दिया।
हिंदी लैंग्वेज से। इसके लिए मास्टर मूव एवरेज टिकट साठ यस, ये ठीक ऑडियंस अगर सस्ता लालच जाएगी।
और यस, ये ठीक भी है क्योंकि ऑडियंस अगर सस्ता देख के लालच के मारे ज़रूर जाएगी थिएटर में देखने के लिए। और दूसरी बात यार, थालापति विजय की ऐसा नहीं है कि हिंदी में या नॉर्थ बेल्ट में बिल्कुल भी फ़ैन फॉलोइंग कम है, ऐसा कुछ नहीं है।
और दूसरी बात यार, ऐसा नहीं हिंदी में या नॉर्थ फ़ैन फॉलोइंग ऐसा कुछ
ज़बरदस्त फ़ैन फॉलोइंग है थालापति विजय की, अच्छा खासा प्यार मिलता है नॉर्थ बेल्ट में भी।
थलापति विजय अच्छा खासा नॉर्थ
लेकिन दूसरी तरफ वही है ना कि गणपत मूवी आ रही है, जिस वजह से थोड़ा सा मूवी को ग्रोथ भी स्लो देखने को मिलेगी।
मूवी आ रही है जिस वजह से थोड़ा सा मूवी को
और गणपत अभी फुल एक्टिव हो चुके हैं, हालांकि लेट एक्टिव हुए लेकिन एक्टिव हो चुके हैं।
गणपत फुल एक्टिव हो चुके हैं, हालांकि लेट एक्टिव हुए एक्टिव हो का दिन पूरा बाकी है।
कल का दिन पूरा बाकी है। और यस, यहाँ पर आज प्रोमो रिलीज़ करा था गणपत का, बहुत ज़बरदस्त करा था।
यस, रिलीज करा ज़बरदस्त करा
तो अब गणपत क्या कहते हैं, लगातार बुकिंग पर बुकिंग लेने वाली है, तो हिंदी बेल्ट में उसका अच्छा खासा कब्जा रहेगा।
लगातार हिंदी में उसका जा रहा है।
लेकिन वही चीज़ यार कि यहाँ ना लोग लगातार दावा ठोक रहे हैं कि जवान की धज्जियाँ उड़ जाएगी, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा।
वही यहाँ
डेफिनेटली कर सकती है एक बार के लिए, बट एक बार मैं बताऊँ, नेट इंडिया में अगर आपको कब्जा करना है तो भाई साहब नॉर्थ बेल्ट का भी साथ भरपूर चाहिए, हिंदी कलेक्शन भी आपको करनी पड़ेगी।
कर सकती है एक बार नेट इंडिया अगर आप कब्जा करना है तो नॉर्थ बेल्ट का भी साथ भरपूर हिंदी कलेक्शन भी आपको करनी पड़ेगी।
तो हिंदी कलेक्शन के मामले में आप इतने अच्छे नहीं चल रहे हैं तो कहीं ना कहीं लोकेश कनगराज या फिर मैं कहूँगा कि मेकर्स की गलती है कि उनको हिंदी से नॉर्थ बेल्ट से साठ-गांठ बैठानी चाहिए थी।
के मामले में आप नहीं चल रहे हैं, कहीं ना कहीं की गलती है, नॉर्थ बेल्ट के साथ बैठानी चाहिए।
तो तमिल का अगर मैं बताऊं, तमिल लैंग्वेज में अभी तक कितनी बुकिंग कर चुकी है, तीस करोड़ से ऊपर की बुकिंग हो चुकी है।
लैंग्वेज में बुकिंग
सोज इसको मिल चुके हैं सात हज़ार तीन सौ। जवान के मुकाबले सोज बहुत कम है। हाँ, जवान को कितने थे फर्स्ट डे में, कितने शो मिले थे, बीस हज़ार के आसपास सोज मिले थे।
बीस हजार के आसपास
तो हालांकि अभी लियो के पास सोच कम है, लेकिन ग्रोथ बहुत फास्ट चल रही, तो हो सकता है कल और भी ज़्यादा हो जाए, हो सकता है पंद्रह हज़ार सोज हो जाए कल मूवी रिलीज होने से पहले।
सोच कम ग्रोथ बहुत फास्ट हो सकता है और भी ज़्यादा हो जाए, पंद्रह हजार हो जाए
और मैं अगर बताऊं तो तमिल टू डी से वन पॉइंट सिक्स मिलियन यानी सोलह लाख टिकट ये अभी तक बेच चुकी है।
सोलह लाख
भाई साहब मैं वही कह रहा हूँ ना, अमेजिंग ग्रोथ, मतलब पागलपन चल रहा है साउथ की तरफ, बहुत ही ज़बरदस्त चल रहा है।
ये है भाई साहब, मैं अमेजिंग ज़बरदस्त हाइप
हाइप इन्होंने बहुत ही अच्छी सेट करी थी, उसका फ़ायदा भी इन्हें मिल रहा है।
फायदा भी आईमैक्स की बात तो ग्रोथ
आईमैक्स की बात करें तो ग्रोथ स्लो है, बहुत स्लो है, इंटरेस्ट इतना नहीं दिखा रही है पब्लिक।
नहीं दिखा आईमैक्स में चार करोड़ के आसपास बुकिंग, जिसमें दो लाख हजार टिकट बेच चुके हैं आईमैक्स से।
आईमैक्स में चार करोड़ तीस लाख के आसपास इन्होंने बुकिंग ले ली है, एडवांस बुकिंग, जिसमें से दो लाख पचहत्तर हज़ार टिकट ये लोग बेच चुके हैं आईमैक्स से। टोटल अगर मैं आपको बताऊं तो टोटल बुकिंग हो चुकी है पैंतीस करोड़ पचास लाख के आसपास, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट अट्ठारह लाख टिकट से ऊपर ये लोग अभी तक बेच चुके हैं।
टोटल अगर मैं आपको बताऊं तो टोटल बुकिंग पचास लाख के आसपास ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट अठारह लाख से ऊपर ये लोग
तो अभी पूरी रात बाकी है और पूरी रात में जो आंकड़े बदलेंगे भाई साहब, मुझे लग रहा है ना ये बाईस तेईस lakh ticket total sold out कर चुकी होगी एडवांस में ही।
पूरी रात और पूरी रात मुझे लग रहा है ना ये बाईस तेईस lakh total sold आउट एडवांस
तो ये धमाकेदार देखने को होगा। हाँ, टिकट सेल के मामले में जवान का रिकॉर्ड इसने बीट डाउन कर दिया, बट सोच के मामले में अभी पीछे है।
देखने को। हाँ, के मामले में अभी पीछे
ओवरसीज से कलेक्शन के मामले में, एडवांस बुकिंग कलेक्शन के मामले में ये अभी जवान को भी बीट डाउन कर दिया।
बीट डाउन नेट इंडिया से
और नेट इंडिया से ग्रॉस मतलब एडवांस बुकिंग कितनी हो चुकी थी जवान की फर्स्ट डे पर, 40 करोड़ के आसपास।
जवान की फ़र्स्ट चालीस करोड़ के आसपास।
तो उसके रिकॉर्ड को अभी कवर अप करना थोड़ा बाकी है।
तो के रिकॉर्ड करना थोड़ा बाकी है।
हो सकता है रात में ये उसको मैचअप कर जाए या फिर बीट डाउन कर जाए, लेकिन अभी पीछे है एडवांस बुकिंग में नेट इंडिया से कलेक्शन के मामले में।
ब्रेक डाउन लेकिन में नेट इंडिया के मामले वही चीज़ कह रहा हूँ मामले में एडवांस के मामले में जवान से कहीं आगे जवान के थे सोलह लाख उन्होंने सेल करे थे।
तो वही चीज़ कह रहा हूँ, टिकट सेल के मामले में, एडवांस टिकट सेल के मामले में ये लियो जवान से कहीं आगे है। जवान के थे आई थिंक 16 लाख के आसपास टिकट उन्होंने सेल करे थे और अभी चल रहे हैं ग्यारह हज़ार सौ।
ग्यारह हज़ार ग्यारह हज़ार सौ।
लियो के पास हैं ग्यारह हज़ार सोज। और बेंगलुरु में अगर मैं ऑक्यूपेंसी अगर वो आपको बताऊं तो 1150 सोच बेंगलुरु में मिले हैं, हैदराबाद में 121 सोच हैं इसके पास, चेन्नई में 900 सोच के आसपास इसके पास खाते में है।
अगर मैं आपको बताऊँ तो ग्यारह सौ बेंगलुरु में हैदराबाद में सोच है चेन्नई में नौ सौ सोच के आसपास खाते का अगर मैं बताऊँ तो तीन सौ
कोयम्बटूर का अगर मैं बताऊं तो 330 सोच के आसपास कोयम्बटूर में इसके पास शो हैं लियो के पास।
हैं लियो।
मुंबई का अगर मैं बताऊं तो 140 सोच हैं, और भी जगह सोच हैं, लेकिन बट ये थे मेजर सिटी जहाँ से अच्छा खासा रिस्पॉन्स देखने को मिल रहा है।
मुंबई का अगर मैं बताऊँ चालीस सोच हैं
तो और भी जगह अच्छा खासा रिस्पॉन्स देखने को मिल रहा है। तो भाई साहब जिस हिसाब से इसकी कलेक्शन चल रही है, जिस हिसाब से इसकी बुकिंग चल रही है, डे वन पर अगर नेट इंडिया का अगर मैं बताऊं तो नेट इंडिया ये easy to easy, easy to easy 80 crore के आसपास टच कर जाएगी, इजी टू इजी मिनिमम आंकड़ा।
हिसाब से बुकिंग चल रही है। इंडिया का अगर मैं बताऊँ इंडिया ये easy to easy to easy करोड़ के आसपास टच कर जाएगी। इजी
और ग्रॉस कलेक्शन के मामले में ये 90 से 92 करोड़ का कलेक्शन ले आएगी नेट इंडियन कलेक्शन के मामले में।
बयानबे करोड़ नेट के मामले में।
और ऑल ओवर वर्ल्ड से तो ये मूवी लगभग में लगभग 150 करोड़ के आसपास कवर अप करते नज़र आ रही है, क्योंकि ओवरसीज से बहुत अच्छा रेस्पॉन्स देखने को मिल रहा है।
ऑल ओवर वर्ल्ड में लगभग डेढ़ सौ करोड़ के ओवरसीज बहुत अच्छा
तो आपको क्या लगता है ये मूवी ऑल लैंग्वेज को मिलाकर, तमिल, तेलुगु, हिंदी, इन तीनों लैंग्वेज को मिलाकर टोटल नेट इंडियन कलेक्शन क्या 100 करोड़ टच कर सकती है?
लैंग्वेज को मिलाकर करोड़ कर सकते हैं।
जो भी आपकी राय है नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बता के जाना। मिलते अगली वीडियो में।
मिलते जय।
जय हिंद।